चलो बच्चो आज हम बड़ी ई की मात्रा की एक गतिविधी करेंगे आप लोगों को इसके बाद बताना है कि कहां कहां बड़ी ई है ना पहले कवित हम लोग पढ़ लेते हैं उसके बाद नानी नानी सुनो कहाने नानी नानी सुनो कहाने एक था राजा एक थिरानी मानी नानी सुनो कहानी राजा बैठा हाँ थी पर राजा बैठा हाँ थी पर राणी बैठी पागी पर नानी नानी सुनो कहानी एक था राजा एक थिरानी बादल गर जा गर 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 बादल गर जा गर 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 बिजली चम की चम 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 बिजली चम की चम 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 पानी बर्षा चम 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 बीगा राजा बच गई राणी बीगा राजा बच गई राणी भोगई बच्चो खतम कहानी हो गई बच्चो खतम काने नानी नानी सुनो कहाने नानी नानी सुनो कहाने एक थराजा एक तिराने हां तो बच्चो अब यह बताओ कि इस कविटा में कहां कहां बड़ी की मात्रा आई यह बताओ हां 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 तीरे दीरे दीरे हां तुम बताओ नाजरी उस अगुन कहां आया है और बिज्विए और राजरी और राजरी और राजरी और राजरा में कहां है राजरी तुम बताओ कहां है बेटा कहानी में है और कौन बताएगा बताओ जल्दी जल्दी और तुम बताओ तुम बताओ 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 बताओ